बिहार के मुझफरपूर जीले में बेखोफ अपराधियों ने हतियार के दम पर पेट्रोल पंप से 90,000 रुपे की लूट किये बाइक सवार दो अपराधियों ने वारदात को अंजाम दिया है घटना सिसी टीवी में कैथ हो गई सूचना मिलते ही मोगे पर पहुची पुलिस ने पेट्रोल पंप मैनेजर के बयान पर केस दर्ज कर लिया और मामले की जांच में चुट गई है वारदात के संबंध में बताया जा रहा है कि गुरुवार रात करीब 9 बजे बाइक सवार दो अपराधी हाजीपूर मुझफरपूर फॉर लेन के किनारे सक्री में स्थित्रिलाइंस पेट्रोल पंप पर पहुचे एक अपराधी हेलमेट पहनी हुए जबकि दूसरा चेहरे पर रुमाल भांदी हुए था बाइक पर पीछे बैठे अपराधी ने नोजल मेन को टंकी फूल करने का कहा टंकी फूल करने के बाद जब पंप कर्मी ने उससे पैसे मांगी तो उसने बाइक आगे बढ़ा दी पंप कर्मी ने जब पीछा किया तब एक अपराधी बाइक से उत्रा और पिस्चल दिखा कर रुपए से भरा बैक छीन लिया वारदात को अंजाम देने के बाद दोनों अपराधी मोके से फरार निकले पूलिस ने बताया कि जिस बाइक से दोनों अपराधी आये थे उस पर नंबर नहीं लिखा था चेरा ढखे होने की वज़े से दोनों अपराधीों के बारी में अब तक कुछ भी पता नहीं चला है पेट्रोल पंप मैनेजर ने सिस्टीवी फुटेज पूलिस को सोब दी है पूलिस का कहना है कि सभी थानों को घटना की जानकारी दी गई है अब राध्यों की तलाश में चापे मारी की जा रही है ऐसे ही लेटेश को बहें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक करें हमारी चैनल को लाइब शेर और सब्सक्राइब करें घन्ने वाल